हिंदु धर्म शास्त्रों के अनुसार श्रीक हाटू श्याम जी का संबद महाभारत काल से माना जाता है वो पांडू पुत्र भीम के पौत्र थे श्रीक हाटू श्याम जी काफी शक्तिशाली थे द्वापर युग में भगवान श्रीकृष्ण के वरदान की बज़े से कल युग में उन्हें श्री श्याम के नाम से पूजा जाता है कहा जाता है कि बरबरीक में इतनी शक्ति थी कि वो अकेले महाभारत युदि के सभी योध्धाओं पर भारी थी कौरव पांडवो का उनसे जीत पाना संभव नहीं था आज इस थान पर खाटू शाम बाबा का मंदर है उस थान पर बरबरीक का कटा हुआ सिर भगवान श्रीकृष्ण ने रखा था श्रीकृष्ण के आशिरवाद से बरबरीक को नया नाम श्याम मिला था श्रीकृष्ण ने उन्हें आशिरवाद देते हुई कहा था कि तुम कल्यूग में मेरे नाम से पूझे जाओगे वो व्यक्ति जो दुनिया में हर जगा से हार जाएगा तो तुम उसका सहारा बनोगे खाटू शाम बाबा को इसलिए हारे का सहारा कहा जाता है आईए जानते हैं खाटू शाम में हर साल लगने वाले मेले के बारे में इस बार ये मेला चार मार्ज को लगने जा रहा है हर साल क्यों लगता है मेला खाटू शाम अर्थात मा सैवेयम पराजित अर्थात जो हारे होई और निराश लोगों को संबल प्रतान करता है भगवान श्री शाम बाबा को जरम दिन हर साल कार्तिक मास के शुलपक्ष की देवुठनी एकादशी को मनाया जाता है नेकिन खाटू बाबा का इससे भी खास दिन होता है जो फालगुन मास के शुकलपक्ष की द्वादशी तिथी को आता है इस दिन बरबरीक भगबान श्रीकिशन के कहने पर स्नान करके पूजा की ओर अपने हाथ से अपना शीश काटकर श्रीकिशन को दान कर दिया इस दिन के याद में यहां मेले का आयुजिन होता है इस बार ये मेला चार मार्च को आयुजित किया जा रहा है हर साल मेले में 30-40 लाख लोग आते ही हैं बहुत प्राचीन मंदिर खाटुशाम मंदिर बहुत ही प्राचीन है लेकिन बरतमान मंदिर की आधारशीला सन 1720 में रखी गई थी यहां लगता है मेला इसी मंदिर परिसर में लगता है बाबा खाटुशाम का प्रसिद मेला हिंदु मास, फालगुन मास, शुक्ल शष्टी से बारस तक ये मेला चलता है ग्यारस के दिन मेले का खास दिन रहता है लाखो श्रधालू आते हैं यहां राजिस्तान के सीकर जिले के खाटुदाम में पढ़ने वाले बाबा श्याम के इस बार्षिक मेले में तक्रीबन तीस से चालिस लाख श्रधालू के पहुचने का अनुमान है दो वर्ष कोरोना के कारण यहां लोग नहीं पहुच पा रहे थे लेकिन इस साल यहां यह संख्या बढ़ने वाली है कहां है खाटुशाम मंदिर? कहां है